नमस्कार दोस्तों, PL TRICKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में UPSSSC VDO exam 2023 के लिए सामान्य जानकारी के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस की क्लास को लेकर आया हूं और इस क्लास के अंतर्गत हम लोग कंप्यूटर के चैप्टर वाइज 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को इस क्लास में सॉल्व करेंगे। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 51 से। क्वेश्चन नंबर 51 है, कौन सी ड्राइव प्लेटर नामक वृत्ताकार डिस्क की श्रृंखला से बनी होती है? तो राइट आंसर यहाँ पे दोस्तों हो जाएगा option C, hard disk drive, इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 52 है, निम्नलिखित में से कौन रैम के बारे में सही नहीं है आपको बताना है। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों ऑप्शन ए, रैम कंप्यूटर के बंद होने पर भी डेटा को स्थायी रूप से स्टोर करता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है 53 क्वेश्चन नंबर, कौन सा स्टोरेज माध्यम सबसे तेज और महंगा है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी, कैश इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 54 है, डेटा को बनाए रखने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रकार की मेमोरी को लगातार रिफ्रेश किया जाना चाहिए? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, डी रैम, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। एस रैम और डी रैम दोनों रैम के प्रकार हैं। S RAM static random access memory को डेटा बनाए रखने के लिए लगातार रिफ्रेश किए जाने की आवश्यकता नहीं होती है। यह डी रैम से तेज मेमोरी होती है। D RAM dynamic random access memory को डेटा बनाए रखने के लिए लगातार रिफ्रेश करते रहने की आवश्यकता होती है और डी रैम एस रैम से धीमी होती है लेकिन ज़्यादा डाटा होल्ड करती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 55, निम्नलिखित में से कौन सी कौन से मेन मुख्य मेमोरी की विशेषता है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन डी, सभी ए बी सी। यह कंप्यूटर की कार्यशील मेमोरी है, सेकेंडरी मेमोरी से ज़्यादा तेज है, बिना प्राइमरी मेमोरी के कंप्यूटर नहीं चल सकता। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 56 है, एसएसडी का क्या अर्थ है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर, सॉलिड स्टेट ड्राइव। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 57, जीमेल कितना फ्री स्टोरेज प्रदान करता है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी, पंद्रह GB. Next question, question number 58 है, निम्न में से कौन सा ब्लॉक डिवाइस नहीं है, इनमें से आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, रैम यहाँ पर राइट आंसर बनेगा। CD ROM, floppy disk, hard disk सभी ब्लॉक डिवाइस हैं। रैम एक प्राथमिक मेमोरी है, रैम एक शॉर्ट टर्म मेमोरी है, इसमें डाटा हमेशा के लिए स्टोर नहीं होता है दोस्तों। सी डी रोम का अर्थ compact disc read only memory है, इसका उपयोग सेकेंडरी स्टोरेज के लिए किया जाता है। हार्ड डिस्क या हार्ड ड्राइव कंप्यूटर के लिए चुंबकीय भंडारण माध्यम है। तो राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपको फिल करना है, को काम करते रहने के लिए लगातार विद्युत आपूर्ति की आवश्यकता पड़ती है। लगातार विद्युत आपूर्ति बनी रहने के कारण इसके अंदर भंडारित किए जाने वाले डेटा को याद रखने के लिए रिफ्रेश नहीं करना पड़ता है। हालांकि यह एक अस्थिर मेमोरी होती है, जिसका अर्थ कि एक बार विद्युत आपूर्ति बाधित होने पर इसमें भंडारण भंडारित सारे सारा डेटा लुप्त हो जाता है। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, एस रैम इसका सही जवाब हो जाएगा। S RAM static random access memory का संक्षिप्त रूप है। यह डी रैम की तुलना में तेज और अधिक विश्वसनीय है, इसे रिफ्रेश करने की आवश्यकता नहीं होती है। यह एक प्रकार की सेमीकंडक्टर मेमोरी होती है जिसमें डेटा तब तक स्थिर रहता है जब तक मेमोरी चिप में विद्युत आपूर्ति होती रहती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60 है, ऑफिस के कामों में प्रयोग किए जाने वाले स्टैंडर्ड लैपटॉप में एस रैम के लैपटॉप में रैम के आकार की आम परास क्या होती है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन सी, फोर जी बी से sixteen G B, option C यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 61 है, आलिया के पास छब्बीस सौ एम बी डेटा है, दिनेश के पास चार हज़ार एम बी डेटा है। इन दोनों का डेटा संयुक्त रूप से भंडारण क्षमता वाले एक यूएसबी फ्लैश ड्राइव में डाला जा सकता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी टेन जी बी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 62 है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी स्मृति मेमोरी मुख्य रूप से अर्धचालकों पर आधारित नहीं होती है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, द्वितीयक स्मृति मेमोरी इसका सही जवाब है। द्वितीयक मेमोरी सेमीकंडक्टर मेमोरी पर आधारित नहीं होती है, अन्य सभी सेमीकंडक्टर्स मेमोरी के उदाहरण हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 63 है, एक मेगाबाइट कितने के बराबर होती है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 1024 किलोबाइट के बराबर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 64 है, एक मेगाबाइट में कितने किलोबाइट होते हैं? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों ऑप्शन सी 1024। क्वेश्चन नंबर 65 है, एक गीगाबाइट कितने मेगाबाइट बाइनरी के बराबर होता है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों ऑप्शन ए 1024, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 66 है, एक गीगाबाइट में कितने मेगाबाइट होते हैं दोस्तों? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा 1024। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 67 है, एक कंप्यूटर में स्टोरेज माध्यम की क्षमता की इकाई क्या होती है? तो यहाँ पर दोस्तों राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए बाइट, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 68 है, निम्नलिखित में से कौन एक प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है? तो राइट आंसर हो जाएगा option B random access memory. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 69 है, निम्न में से कौन सा अस्थायी मेमोरी या अस्थिर मेमोरी के रूप में जाना जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा रैम। रैंडम एक्सेस मेमोरी एक कंप्यूटिंग डिवाइस है जिस मेमोरी यूनिट में किसी भी लोकेशन पर संग्रहित डाटा को पढ़ने या डाटा स्टोर करने में एक समान समय लगता है, उसे रैंडम एक्सेस मेमोरी कहा जाता है। रैम को अस्थायी या अस्थिर मेमोरी के रूप में जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला है 70, अस्थायी रूप से संग्रहित डेटा के लिए उपयोग किया जाने वाला शब्द क्या है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा कैश डेटा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 71 है, कंप्यूटर प्रणाली में निम्न में से सबसे अधिक संग्रहण क्षमता किसकी होती है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा टेराबाइट, इसका सही जवाब बनेगा। क्वेश्चन नंबर अगला है 72, किसी कंप्यूटर की परमानेंट मेमोरी क्या कहलाती है? तो राइट आंसर हो जाएगा option C ROM. Read only memory computer में डाट कंप्यूटर में भंडारण का माध्यम है जिसका प्रयोग कंप्यूटर तथा विभिन्न इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में किया जाता है। रोम कंप्यूटर की permanent memory, RAM random access memory computer की अस्थायी मेमोरी होती है। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन सी राइट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 73 है, कंप्यूटर में कौन हार्डवेयर है? आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा C D ROM. C D ROM compact disc read only memory एक हार्ड हार्डवेयर होता है। सी डी रोम में डाटा संग्रह किया जाता है जिसे आसानी से बदला या अलग नहीं किया जाता, इसे लेजर किरणों के प्रयोग से पढ़ा जाता है। तो ऑप्शन सी राइट जवाब बनेगा। क्वेश्चन नंबर अगला है 74, कंप्यूटर में डाटा का किस रूप में भंडारण होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बाइनरी। कंप्यूटर में डाटा बाइनरी के रूप में भंडारित होता है। बाइनरी संख्या जीरो तथा एक से मिलकर बनी होती बाइनरी संख्या को द्विआधारी संख्या भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव है, कंप्यूटर प्रणाली में सीडी रोम द्वारा क्या प्रदर्श क्या दर्शाया जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, optical disc. Next question, question number seventy six है, निम्न में से कौन सी मेमोरी का सबसे कम एक्सेस समय है? तो राइट आंसर हो जाएगा option A, cache memory. Cache memory का लोकेशन सीपीयू के सबसे पास होता है, जिसके कारण इसका एक्सेस टाइम सबसे कम होता है। जिन प्रोग्रामों और निर्देशों का बार बार उपयोग किया जाता है उनको कैश मेमोरी अपने अंदर सुरक्षित कर लेती है। प्रोसेसर कोई भी डेटा प्रोसेस करने से पहले कैश मेमोरी को चेक करता है। अगला question, question number seventy seven, virtual memory का आकार निर्भर करता है। तो किस पर निर्भर करता है दोस्तों? तो वर्चुअल मेमोरी प्रोसेसर द्वारा जब मुख्य मेमोरी की क्षमता कम होती है तब वर्चुअल मेमोरी जनरेट की जाती है। वर्चुअल मेमोरी डिस्क स्पेस के आकार पर निर्भर करती है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, disk space. Question number seventy eight है दोस्तों, डेटा प्रतिनिधित्व और संख्या प्रणाली से संबंधित। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, निम्नलिखित में से कौन बाइनरी संख्या दशमलव संख्या वन फोर सेवन के समतुल्य है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन है, बाइनरी संख्या प्रणाली को यह भी कहते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बेस टू संख्या प्रणाली। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट्टी है, बाइनरी संख्या प्रणाली में प्रयुक्त किया जाने वाले विशिष्ट प्रतीकों की संख्या है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, दो होती है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट्टी वन है, निम्न में से कौन सा बाइनरी संख्या प्रणाली का उदाहरण है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इस क्वेश्चन का सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट्टी टू है, निम्नलिखित में से किस द्विआधारी संक्रिया बाइनरी ऑपरेशन का परिणाम इतना होगा? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट्टी थ्री है, निम्नलिखित में से कौन सी द्विआधारी परिणाम स्वरूप इतना देगी? इस प्रश्न में सभी संख्याएं द्विआधारी संख्या प्रणाली में है। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का, तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन बी, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट्टी फोर है, वर्तमान कंप्यूटिंग में समस्त विश्व में कौन सा कोड प्रयोग किया जाता है और स्वीकार है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, A S C I I, American standard code for information interchange. वर्तमान कंप्यूटिंग में समस्त विश्व में प्रयोग किया जाने वाला कोड है दोस्तों, जिसका उपयोग कंप्यूटर में टेक्स्ट को निरूपित करने के लिए किया जाता है। A S A S C I I code में सात या आठ बिट का इस्तेमाल होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट्टी फाइव है दोस्तों, बाइनरी संख्या का दशमलव समतुल्य क्या होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर option B, one eight zero seven. Question number eighty six है, बाइनरी संख्या वन जीरो वन वन का दशमलव समतुल्य क्या होगा? तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों, इलेवन। बाइनरी संख्या वन जीरो वन वन का समतुल्य आपको इस प्रकार से निकाल लेना है, वन इंटू टू की पावर जीरो होता है दोस्तों, प्लस वन इंटू टू की power one plus two into two की पावर टू plus one into two की पावर थ्री। इसे अब सॉल्व करेंगे तो आपको प्राप्त होगा one plus two plus zero plus eight, तो इक्वल कितना हो जाएगा, इलेवन हो जाएगा। तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 87 है दोस्तों, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग भाषाएं से संबंधित क्वेश्चन नंबर है। एक प्रक्रिया संसाधनों का अनुरोध करती है, यदि उस समय संसाधन उपलब्ध नहीं है प्रक्रिया प्रतीक्षा की स्थिति में प्रवेश करती। कभी कभी प्रतीक्षा प्रक्रिया कभी भी अवस्था को बदलने में सक्षम नहीं होती, क्योंकि इसके द्वारा अनुरोध अनुरोधित संसाधनों को अन्य प्रतीक्षा प्रक्रियाओं द्वारा आयोजित किया जाता है या स्थिति क्या कहलाती है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा डेड लॉक, इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों डेड लॉक। डेडलॉक एक ऐसी स्थिति है जिसमें मल्टी प्रोग्रामिंग वातावरण में कई प्रक्रियाएं सीमित संख्या में संसाधनों के लिए प्रतिस्पर्धा कर सकती हैं। यदि कोई प्रक्रिया संसाधनों के लिए अनुरोध करती है और उस समय संसाधन उपलब्ध नहीं होते हैं तो प्रक्रिया प्रतीक्षा की स्थिति में प्रवेश करती है। कभी-कभी प्रतीक्षा प्रक्रिया कभी भी अवस्था को बदलने में सक्षम नहीं होती, क्योंकि इसके द्वारा अनुरोधित संसाधनों को अन्य प्रतीक्षा प्रक्रियाओं द्वारा आयोजित किया जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 88 है, कंप्यूटर प्रणाली में निम्न में से कौन सा प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा लोटस। कंप्यूटर प्रणाली में कोबोल, फोर्ट्रान, पास्कल तथा पास्कल प्रोग्रामिंग भाषाएं हैं, जबकि लोटस एक अमेरिकन सॉफ्टवेयर कंपनी है। ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 89 है, किसी संसाधक द्वारा प्रति सेकंड की जा सकने वाली संक्रियाओं की संख्या का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? इसे मेगाहर्ट्ज या गीगाहर्ट्ज में व्यक्त किया जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा क्लॉक स्पीड। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 90 है दोस्तों, कर्नेल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी, यहाँ पर राइट आंसर बनेगा दोस्तों। यह ऐसा कंप्यूटर क्रमादेश है जो उपयोगकर्ता और प्रचालन प्रणाली के बीच एक अंतराफलक उपलब्ध करवाता है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 91 है, निम्नलिखित में से क्या एक प्रयोजन उन्मुख या प्रयोजन आधारित क्रमादेशन प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी, सी इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 92 है, इनमें से कौन सी कंप्यूटर प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा option D A I the rate, option D यहाँ पर राइट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 93 है, निम्नलिखित में से कौन सी लैंग्वेज पास्कल से प्राप्त सिस्टम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है एवं रक्षा एप्लीकेशन के लिए अभिष्ट है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा एडा, इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 94, कंप्यूटर भाषा कोबोल किसके लिए उपयोगी है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, व्यवसायिक कार्य। कोबो, कोबोल का पूर्ण रूप कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज है। कोबोल का प्राथमिक प्रयोग व्यवसाय फाइनेंस के लिए किया जाता है दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है 95 है दोस्तों, कंपाइलर है, इनमें से आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी है दोस्तों। एक कंप्यूटर प्रोग्राम है, सॉफ्टवेयर का भाग है, हाई लेवल से मशीन लैंग्वेज में बदलने वाला प्रोग्राम है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 96 है, जटिल वैज्ञानिक गणनाओं के लिए प्रयोग किया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, फोरट्रान। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 97 है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी वैज्ञानिक वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है? तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन सी हो जाएगा फोरट्रान। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है सॉफ्टवेयर से संबंधित, क्वेश्चन नंबर 98, एमएस वर्ड किसका उदाहरण है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 99, वायरस एक ऐसा प्रोग्राम है जिसे कंप्यूटर के सामान्य कामकाज में हस्तक्षेप करने के लिए बनाया गया है। इनमें से कौन सा वायरस का एक प्रकार नहीं है, आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, डिस्क वायरस यहाँ पर राइट आंसर बनेगा। डिस्क वायरस वायरस नहीं है, बाकी तीनों वायरस हैं क्योंकि कंप्यूटर के सामान्य कामकाज में हस्तक्षेप करने के लिए बनाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 100 है, कंप्यूटर वायरस है, इनमें से आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ऐसा कंप्यूटर प्रोग्राम जो स्वयं की प्रतिलिपियां बना सके। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों यदि आपको क्लास पसंद आ रही है तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते रहिए, अपना सपोर्ट बनाए रखिए दोस्तों। दोस्तों आज की इस क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।